आज मैं रिदिद के लिए सिंपल आलू पालक बना रही थी तो सोचा क्यों ना आपके साथ वीडियो शेर की जाए जिसके लिए हमें चाहिए एक चम्मत जीरा जिसे हम गोल्डन ब्राउन करेंगे एक हरी मिर्च क्योंकि रिदिद ज्यादा मिर्च नहीं खाता है अभी तो मैंने इसलिए एक ही मिर्च ली हुई है आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज्यादा कर सकते हैं एक प्याज लेंगे इन सभी को गोल्डन ब्राउन होने देंगे इसमें कटा हुआ पालक डाल देंगे और आलू डाल कर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे कुछ सूखे मसाले लेंगे जैसे धनिया पाउडर स्वाद अनुसार नमक और चुटकी भर मैंने यहां पर लाल मिर्च ली हुई है इसे हम धक कर पका लेंगे पांस से साथ मिनिट आप जैसे ही धकेंगे तो पालक अपना पानी छोड़ देगा जैसे हमें अलग से पानी डालने की जरुरत नहीं है पालक उसी में पक जाएगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करें इसे हम फिर से चलाएंगे अब हम चेक करेंगे आलू लगभग पक चुका है इसे दो मिनिट और पकने देंगे ताकि इसका पानी सोख जाए आप इसे घर पर जरूर ट्राइड करें यह बहुत ही टेस्टी बनकर तयार होती है और बच्चों के लिए यह हेल्दी भी होती है थैंक्स फ़र वाचिंग